बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं mix biryani बनाने जा रही हूँ जो कि बहुत झटपट तैयार हो जाती है। तो मेरी ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको कोई स्टेप मिस ना हो जाए। तो चलें आए देखते हैं हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। जी व्यूवर्स, सबसे पहले मैंने एक किलो चावल लेके उन्हें भिगो दिया है। एक किलो चिकन लिया है। तीन अदद दरमियानी प्याज को बारीक कट कर लिया है। एक खाने का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, आठ से दस सब्ज़ मिर्चें ली हैं, चार अदद दरमियाने साइज़ की टमाटर बारीक चॉप कर लिए हैं। नमक हस्ब जायका इस्तेमाल करेंगे। एक खाने का चम्मच सुर्ख मिर्च पाउडर, एक चाय का चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक खाने का चम्मच बिरयानी मसाला, एक चाय का चम्मच दड़ा मिर्च ली है और एक छोटी प्याली दही, एक चम्मच सूखा धनिया और एक चम्मच गरम मसाला लिया है जिसमें कड़ी पत्ता, ज़ीरा, काली मिर्च और दालचीनी शामिल है। जी तो ये थे हमारे टोटल इंग्रेडिएंट्स। तो चले आए अब हम mix biryani बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कप ऑयल गरम करेंगे और इसमें प्याज शामिल कर देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए प्याज लाइट गोल्डन होना शुरू हो गई है, तो अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे। अब इसे भी प्याज के साथ हम फ्राई कर लेंगे। तो भी ऐसे ही फ्राई होने देंगे। जी फ्रेंड्स, ये देखें गोल्डन कलर हो चुका है। तो अब हम इसमें गरम मसाला शामिल कर देंगे। इसे भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जी तो गरम मसाला हमारा फ्राई हो गया। अब हम इसमें टमाटर और सब्ज़ मिर्चें शामिल कर देंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे यहाँ तक कि टमाटर अच्छे से सौते हो जाएं। तो अब इसमें सारे मसाले शामिल कर देंगे और साथ ही थोड़ा सा पानी शामिल करके मसाले को भून लेंगे। मसाला जितना अच्छा भुना हुआ होगा उतना ही मज़ेदार खाना बनता है। मसाला भूनने के साथ साथ मैंने चिकन को बॉईल कर लिया है सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए। ये देखें चिकन हमारा बॉईल हो गया है। तो सिर्फ दो तीन मिनट बॉईल करने के बाद मैंने इसकी आंच बंद कर दी है। तो मसाला ये देखिए हमारा भुन चुका है। ऑयल का कलर चेक करें। तो अब हम इसमें बॉईल किया हुआ चिकन शामिल कर देंगे। चिकन ज़्यादा बॉईल नहीं करना, सिर्फ दो तीन मिनट के लिए हम बॉईल करेंगे। बाकी का हम इसको मसाले में ही फ्राई करेंगे।
अब इसे तीन से पाँच मिनट हम मसाले में ही फ्राई करेंगे ताकि स्पाइस अच्छे से चिकन में शामिल हो जाएं। तो ये मसाला हमारा भुन गया है। अब मैं इसमें दही शामिल करूंगी। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन दे के इसका पानी खुश्क होने तक पकाएंगे। जी फ्रेंड्स, देखिए दही का पानी बिल्कुल खुश्क हो गया है। तो अब मैं इसमें यखनी शामिल कर रही हूँ, जिसमें मैंने चिकन बॉईल किया था। ये तकरीबन दो गिलास है और दो गिलास ही मैं इसमें अब पानी शामिल करूँगी। अब इसे ढक देंगे ताकि पानी में उबाल आ जाए। जी फ्रेंड्स, देखिए पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें चावल शामिल करेंगे। अब इसे मिक्स करेंगे और ढक्कन दे के रख देंगे। दरमियानी आंच पे पकाएंगे जब तक पानी खुश्क ना हो जाए। जी फ्रेंड्स, ये देखें पानी कम रह गया है, बिल्कुल हल्का हल्का सा रह गया है। तो अब मैंने आंच इसकी कम कर दी है। अब 10 मिनट के लिए इसे दम पर रख देते हैं। ये देखें दम हमारा हो गया है। अब येलो फूड कलर ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जी फ्रेंड्स, बिरयानी हमारी रेडी है। उम्मीद है आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। बहुत शॉर्ट टाइम में बहुत मज़ेदार सी बिरयानी रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और जो व्यूअर्स मेरे इस चैनल पर न्यू हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। आप घर में मिक्स बिरयानी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और बिरयानी कैसी बनी। तो आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाल्लाह किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।